एक आईएएस अधिकारी, जिस आईएएस अधिकारी का नाम सुनकर राज्य के मुख्यमंत्री भी सोचने लग जाते हैं। बड़ा बड़ा मंत्री जब उस आईएएस अधिकारी का नाम सुनता है तो उसके पैरों तले जमीन खिसक जाती है। उस आईएएस अधिकारी का जहां पर राज होता है वहां पर सरकारी विद्यालय समय से आधा घंटा पहले खुल जाता है और समय पूरा होने के आधा घंटा बाद तक खुला रहता है। ऐसा आईएएस अधिकारी जो किसी जिले का डीएम बनता है तो वहां पर लोग सीधे उसके चैम्बर में घुस जाते हैं और सीधे डीएम साहब को बताते हैं कि फलनवा दरोगा और फलनवा अधिकारी बात नहीं सुन रहा है। और उसके बाद वो डीएम जब सड़क पर निकलता है तो लोग उसका किसी हीरो के तरह स्वागत करते हैं और अपराधी थर-थर कांपते हैं। हम बात IAS KK Pathak की कर रहे हैं। आगे आपको कहानी सुनाएंगे ऐसे IAS KK Pathak का जिनके ऊपर आरोप लगता है कि उन्होंने अपना रिवॉल्वर निकालकर ठेकेदार के सर पर लगा दिया, तो उनके ऊपर आरोप यह भी लगता है कि लालू यादव जब मुख्यमंत्री थे तब उनको गोपालगंज का उन्होंने डीएम बनाया कि वे उनका बात मानेंगे, बात मानेंगे, लेकिन गोपालगंज में केके पाठक ने ऐसा कारनामा किया कि लालू यादव को वापस उनका ट्रांसफर कराना पड़ा। आज यही IAS KK Pathak सुर्खियों में है। IAS KK Pathak के वो लोग दीवाने हैं जिन्होंने उनके कार्यकाल को अपने जिले में बतौर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, मतलब कि बतौर डीएम देखा है। आगे पूरी कहानी आपको सुनाएंगे, लेकिन उससे पहले हमारा परिचय। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। यह वीडियो रोडवेज ऐप के द्वारा प्रायोजित है। रोडवेज बिहार का एक ऐसा स्टार्टअप है जो आपको वन वे टैक्सी राइड और कार पूलिंग की सुविधा बेहद ही कम पैसों में उपलब्ध कराता है। वन वे टैक्सी राइड का मतलब कि अगर आप रोडवेज की टैक्सी से कहीं जाते हैं तब आपसे सिर्फ एक तरफ का किराया लिया जाएगा जो कि बेहद सस्ता होगा। तो अगर रोडवेज के साथ यात्रा का आनंद लेना चाहते हैं तो अभी प्ले स्टोर पर जाइए, रोडवेज नाम का ऐप होगा, उसे डाउनलोड कीजिए और यात्रा का आनंद लीजिए। अब वापस आते हैं हम अपने एक आईएएस अधिकारी की कहानी पर, नाम केके पाठक। कहा जाता है कि जो ब्यूरोक्रेसी ब्यूरोक्रेसी वाला जो पूरा का पूरा डिपार्टमेंट है, लॉबी है, उसमें केके पाठक को केके के नाम से हर कोई जानता है। सबसे पहले आपको हम पूरा नाम बता देते हैं। IAS KK Pathak का पूरा नाम है केशव कुमार पाठक। उत्तर प्रदेश का रहने वाला केशव जब आईएएस अधिकारी बनता है तो राज्य के मुख्यमंत्री तक उसके मिजाज से परेशान रहते हैं।
एक छोटी सी कहानी, जब लालू यादव ने के के पाठक को गोपालगंज का डीएम बनाकर उनको गोपालगंज में भेजा, IAS KK Pathak वहां पर जाते हैं। उस वक्त का दौर, वह दौर जब गोपालगंज में रंगदारों की तूती बोलती थी, सड़क पर आम आदमी के साथ कब क्या हो जाए कुछ पता नहीं। उस वक्त पर एक IAS अधिकारी जाता है, जिसके जाते ही जो सरकारी विद्यालय होते हैं वो समय से आधा घंटा पहले खुल जाते हैं। यह कहानी वहां के रहने वाले उस वक्त के तमाम पत्रकार सुनाते हैं। कहते हैं कि ऐसी स्थिति आ गई कि सरकारी शिक्षक, प्रिंसिपल, सरकारी अधिकारी, कर्मचारी कांपता था। के के पाठक का नाम सुनकर उसका होश उड़ जाता था और IAS KK Pathak का खौफ था कि सरकारी विद्यालय जो कई कई दिन तक खुलता ही नहीं था, केवल टीचर वहां पर आकर अपना अटेंडेंस लगाकर वापस लौट जाता था, वो सरकारी विद्यालय आधा घंटा पहले खुल जाता था और आधा घंटा बाद बंद होता था। मतलब कि रोज का काम रोज वहां पर संपन्न होने लगा। एक और कहानी कही जाती है कि जब गोपालगंज में लालू प्रसाद यादव ने के के पाठक को भेजा तो लालू यादव मुख्यमंत्री थे, उनको लगा कि हमने इसको अपने गृह जिले में भेजा है, हमारा बात मानेगा। लेकिन IAS KK Pathak वहां पर जाते हैं। IAS KK Pathak के जाने के बाद तमाम रंगदारों की खटिया खड़ी होती है। इसमें आरजेडी के भी कई करीबी नेता रहते हैं जिन लोगों को दिक्कत होती है, और अंततः लालू यादव के कहने पर IAS KK Pathak को गोपालगंज के डीएम के पद से हटाकर उनका ट्रांसफर होता है। और IAS KK Pathak के मिजाज को आप इससे समझिए कि कभी सुशील मोदी जो उप मुख्यमंत्री रह चुके हैं, वो उप मुख्यमंत्री सुशील मोदी कहते हैं कि वो तो सनकी है। अब एक और कहानी, जब उनके ऊपर आरोप लगा कि के के पाठक ने एक ठेकेदार के ऊपर अपना रिवॉल्वर निकालकर भिड़ा दिया, बाद में इस मामले में बड़ी चर्चा हुई, बड़ी चर्चा अभी भी समय समय पर होती है। लेकिन हम आपको सिर्फ उत्तर प्रदेश के IAS अधिकारी जो के के पाठक हैं उनकी कहानी सुना रहे हैं, जो उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं, लेकिन बिहार में आकर ऐसा डंका बजाया कि प्रशासनिक अमला तो छोड़िए, जो शासन का अमला है, मतलब कि सरकार, सरकार के मंत्री कांपते हैं। कहा जाता है कि जब भी किसी मंत्री को काबू में करना होता है तब उस मंत्री के विभाग की जिम्मेदारी के के पाठक को सौंपी जाती है, और इस बार वही तेजस्वी के शिक्षा मंत्री के साथ हो रहा है।
IAS KK Pathak ने जब शिक्षा मंत्री से दो दो हाथ करनी शुरू की तो शिक्षा मंत्री कभी लालू यादव के पास जाने लगे तो कभी नीतीश कुमार के मुख्यमंत्री आवास में जाने लगे और इस वक्त पर के के पाठक सबसे बड़ा चर्चा का विषय बने हैं। फिलहाल हमने आपको उस दौर की कहानी भी सुनाई जब 1990 बैच के आईएएस अधिकारी के के पाठक का खौफ गोपालगंज में ऐसा था कि विद्यालय आधा घंटा पहले खुलता था, रंगदार सड़क छोड़कर भाग चुका था और आज वही IAS KK Pathak एक मंत्री से भिड़ चुके हैं और पूरी की पूरी कहानी आप तक लगातार पहुंच रही है। फिलहाल IAS KK Pathak और मंत्री के विवाद में क्या होता है यह सब कुछ देखने वाला विषय होगा। आगे जो भी और जानकारी, जो भी और नया अपडेट आएगा, सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो वहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे पीछे पीयूष खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।